C.I.E.T. N.C.E.R.T. दौरा प्रसुत है ये श्रिंखला राग अनुराग राग अनुराग श्रिंखला में आए सुनते हैं ये कारेक्रम ठुमरी राग मिश्र खमाज ठुमरी भारतिय संगीत की एक शैली है इसके आनेक अंग और उप अंग है यह उप शास्त्रिय संगीत के अंतर गताती है इसमें राग की शुद्धता की तुलना में भाव की प्रस्तुती पर अधिक ध्यान दिया जाता है और इसी कारण इसे उप शास्त्रिय गायन के अंतरगत रखा जाता है ठुमरी की बंदिश छोटी होती है और मुख्यता श्रिंगार रस्प्रधान होती है किन्तु भक्ती आदी भावों पर आधारित बंदिश भी ठुमरी शैली में गाय जाती है ठुमरी में प्रयुक्त होने वाले राग भी चपल प्रवृत्तिके होते हैं जैसे खमाज, पीलू, भहरवी, काफी, गौड सारंग और देश इत्यादी ठुमरी सामान्यता छोटी लंबाई अर्धात कम मात्रा वाली तालों में गाय जाती है जिनमें कहरवा, रूपक और अध्धा तीन ताल प्रमुक हैं इसके अलावा दीपचंदी और जत ताल का भी ठुमरी में काफी प्रचलन है राग की ही तरह इस विधा में एक ताल से दूसरी ताल में जाने की छूट भी होती है ताल कहरवा क्या होती है? आईए, पहले इसके बारे में जान लेते हैं ताल कहरवा कहरवा ताल में चार मात्राएं होती है विभाग दो, ताली एक पर और खाली तीन पर इसके बोल है धागे न तीनक धिन अब आप कहरवा ताल को तबले पर सुनिए कुछ विद्वान इसे आठ मात्राओं का मानते हैं इसलिए इसमें चार विभाग ताली तेन यानि की पहली मात्रा, तीसरी मात्रा, सात्वी मात्रा पर और खाली पांच्वी मात्रा पर मानते हैं बोल वही है धागे न तीनक धिन अब आप ताल कहरवा का ठेका तीन चार आवर्तियों में तबले पर सुनिए राग मिश्र खमाज पर आधार थुमरी सुनने से पहले आईए राग खमाज को भी थोड़ा जान लेते हैं राग खमाज, खमाज थाट का राग है इसके आरोह में रे वर्जत स्वर है इसके आरोह में शुद्धनी और अवरोह में कोमलनी लगता है इसकी जाती शाढ़व संपून है राग खमाज का वादी स्वर गंधार और समवादी स्वर निशाद है राग खमाज का गायन समाए रात्रे का दूसरा प्रहर है राग खमाज का आरोह इस प्रकार है सागा मापा धनी साम सागा मापा धनी साम राग खमाज का अवारोह इस प्रकार है सानी धापा मागर साम सानी धापा मागर साम अब प्रस्तुत है राग खमाज की पकड़ नीधा मापाधा मागर आईए अब सुनते हैं राग मिश्र खमाज पर आधारित थुमरी थुमरी की बंदिश के बोल है मन मोहन की बाजी वेणू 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 या मधुवन में या कुंचन में या मधुवन में या कुंचन में या मधुवन में या कुंचन में या यमना की वेणू या यमना की वेणू मन मोहन की बाजी वेणू सुनर सखीच मन मोहन की बाजी वेणू मन मोहन की वेणू मन मोहन की वेणू मन मोहन की वेणू भारतिय राग केवल भारतिय वाद्य अंत्रों पर ही नहीं बलकि पाश्चात्य वाद्य अंत्रों पर भी बजाए जा सकते हैं ध्यान रहे कि यदि हम इसी बंदिश को किसी और धुन में गाएं तो राग तो वही रहेगा किन्तु शैली ठुमरी नहीं रहेगी उदहरण के लिए यदि यही बंदिश उसी राग में पर तो किसी और स्वरूप में गाई जाए तो वह ठुमरी नहीं रहेगी यद भी राग अक्षन न रहेगा तो आईए अब सुनते हैं राग मिश्रखमाज में बंदिश परिवर्त रूप में मन मुहन की बाज वेडू मन मुहन की बाज वेडू सुन सखीरी, सुन सखीरी, सुन सखीरी मन मोहन की बाज वेनू या मधुवन में, या कुझन में या मधुवन में, या कुझन में या यमुना की रेनू मन मोहन की बाज वेनू मन मोहन की बाज वेनू मन मोहन की बाज वेनू मन होहन की बाजी वेणू जैसा कि आपने सुना राग मिश्रक हमाज ही रहा परन्तु शैली ठुमरी नहीं रही संगीत भौगोलिक सीमाओं में बंधा नहीं होता भारतिय राग केवल भारतिय वाद्य अंत्रों पर ही नहीं बलकि पाश्चात्य वाद्य अंत्रों पर भी बजाए जा सकते हैं काल के साथ संगीत के गायन और वादन में परिवर्तनाता रहता है भारतिय संगीत और राग इतने अधिक समर्थ हैं कि विश्व के अन्य वाद्दिय अंत्रों पर भी बजाये जा सकते हैं विश्व स्तर पर इसका प्रचार प्रसार बहुत हो रहा है और बहुत अधिक पसंद भी किया जा रहा है यही नहीं भारतिय पारंपर एक वाद्दिय अंत्रों के साथ विदेशी वाद्दिय अंत्रों को मिला कर भी भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बजाया जा सकता है जो आजकल फ्यूशन संगीत के नाम से जाना जाता है फ्यूजन संगीत के अंतरगत भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बहुत अधिक प्रचलित है इसी विलक्षन गुण की जलक के रूप में अब प्रस्तुत है पारंपरिक और अपारंपरिक वाध्य यंत्रों के साथ राग मिश्रक हमाज की ये धुन अपने फ्यूजन रूप में अब राग में अब राग में अब राग में अब प्रस्तुत है भारतिय संगीत की अनन्य विशिष्ताओं में से एक है विश्व की समक्र संगीत विधाओं को आत्म साथ करने की अद्भुत क्षमता जिसके कारण यह विहंगम रूप से अपने सौंदर की संपूनता के साथ वैश्विक शतिजपर विस्तारित और परिलक्षत होता है आएए एक बार फिर से सुनते हैं थुमरी शैली राग मिश्र खमाज में बोल है मन मोहन की बाजी वेनुश् मन मोहन की बाजी वेनुश् सुनरी सकी मन मोहन की बाजी वेनुश् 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 संगीत विद्ध्यार्थी एवं श्रोता गण से अनुरूद है कि प्रस्तुत राग का स्वर्विस्तार अपनी कल्बना से करते हुए अभ्यास करें थुमरी, राग, मिश्र खमाज, अभी आप सुन रहे थे राग अनुराग श्रिंखला के अंतरगत ये कारेक्रम परियोजना परिकल्पना प्रफेसर अम्रेंद्र कुमार बिहरा, श्रिंखला संचालन राजेश निमेश, आलेक परामर्ष, डॉक्टर इंदु कुमार, विशेश आभार, अजीत होरो, आलेक अनुसंधान एवं संगीतकार, राकेश पंडित, आलेक सहयोग, रवीश त्रिप गायनस्वर, पंडित निर्माल्यदे और नेहा खंक्रियाल, वाचनस्वर, जितेंद्र रामप्रकाश, तक्नीकी निर्देशन, बटिलेंग लिंग्डो, धुनियंकन, मयंक कुमार, निर्मान सहयोग, सौम्या मलिक और कुसुमलता, निर्मान, निर्देशन वध्वनिसंप निर्मान